भैया एक laptop मिलेगा चालीस हजार के आसपास का। ये लो sir, latest i three twelve gen का प्रोसेसर है एंड बेस्ट है। But wait, is this really a good laptop? तो डब्बा देख ले एक बार। फिर यहां पे तुम्हें थोड़ी सी इसकी कुछ मैनुअल्स मिल जाएंगी और ये रहा इसका पैंसठ वॉट का चार्जर। बाकी एक बार इस laptop की स्पेक्स डिस्कस कर लेते हैं। तो ये तुम्हारा i three twelve gen के साथ आता है, छह कोर और आठ थ्रेड वाला प्रोसेसर, आठ जीबी की D D R four RAM है, पाँच सौ बारह जीबी की एस एस डी और तुम्हारा intel यू एच डी का ग्राफिक्स। तो यार ये laptop प्रोवाइड करवाया हमें फ्यूचर I T zone वालों, जिसके दिल्ली एन सी आर में बहुत सारे शोरूम्स अवेलेबल हैं। एंड मजे की बात यह है कि यहाँ पे तुम्हें ई एम आई भी देखने को मिल जाएगी और नंबर नीचे दे रखा है तो वहां पर तुम जाके जरूर बात करना। तो फ्रंट से देखो डार्क ब्लूइश कलर का टोन है, ठीक है, प्लास्टिक बिल्ड है प्रॉपर, बट यहाँ पे लेनोवो की एक प्यारी सी ब्रांडिंग मिल जाएगी तुम्हें। बाकी पीछे की तरफ तुम्हें एक राइजर दे रखा है, कुछ हीट वेंट्स दे रखे हैं और दो स्पीकर के ग्रिल्स। बाकी hinge is quite stable and one eighty degree तुम्हें यहाँ पे ही मिल जाता है। एग्जैक्ट वन एटी नहीं है बट वन एटी वाला काम करवा देगा। बाकी अब तुमने laptop खोल ही लिया है तो यार कीबोर्ड तुम्हें दिख जाएगा इसका, बहुत ही रबरी कीबोर्ड है इसका एंड नो बैकलिट, सबसे बड़ा फ्लॉ जो मुझे लगा। बट टच करने में सही फील है, कोई दिक्कत नहीं है। ट्रैक पैड हल्का सा छोटा है, मुझे बड़े की उम्मीद थी, तो वो एक फ्लॉ मुझे यहाँ पे मिला। एंड हाँ, फिंगरप्रिंट रीडर नहीं है इसमें। ओए क्या देख रहा है? मूवी। बट ये साइड से इतना काला काला क्यों है? क्योंकि इसमें टी एन पैनल आता है। अच्छा, तो बढ़िया वाला कौन सा होता है? I P S और उससे अच्छा ओलेड पैनल होता है। अब तुम्हें टी एन पैनल समझ आ गया है तो बता देता हूं, पंद्रह पॉइंट छह इंच की full H D T N panel इसमें आता है। फिर ब्राइटनेस is ढाई सौ निट्स जस्टिफाइड थी एंड एंटी ग्लेयर तुम्हें यहाँ पे मिल जाएगा। अब इसके पोर्ट्स बता दूं तो सब कुछ बढ़िया ही है वहां पर। तो एक पावर सॉकेट है, यू एस बी थ्री है, H D M I type C, headphone jack है। राइट हैंड साइड पे एक U S B two not three और एक एस डी कार्ड स्लॉट। बाकी देखो laptop है पोर्टेबल, वन पॉइंट सेवन के जी का वेट है एंड इसको खोलने में भी ज्यादा टाइम नहीं लगता, मात्र बारह सेकंड का बूट टाइम है इसका। फिर इसमें वाईफाई सिक्स है तो डाउनलोड स्पीड आई मेरे में one two three M B P S की और अपलोड स्पीड आई one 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 M B P S की। उसके अलावा वन ऑफ the best चीज इसका वेबकैम, तो यार इसमें तुम्हें स्टैंडर्ड वेबकैम मिलता है बट विथ प्राइवेसी शटर। फिर इसके एस एस डी तक को हमने टेस्ट करा तो यार यहाँ पे रीड स्पीड निकल कर आई थ्री थाउजेंड एम बी पी एस की और राइट स्पीड निकली sixteen fifty nine M B P S की। बट चलो laptop लिया है तो वारंटी की फिक्र होनी चाहिए एंड जस्टिफाइड भी है। पैंतालीस what our की बैटरी है जो कि पांच से छह घंटे का बैकअप देगी और ज्यादा हैवी काम करा तो चार घंटे का भी दे सकती है। उसके अलावा बढ़िया बात यह है कि इसमें एक रैपिड चार्ज आता है, यानी कि अस्सी परसेंट तुम्हारी बैटरी चार्ज हो जाएगी इन जस्ट वन आवर, जो कि एक अच्छी चीज है। एंड I guess battery का जो हल्का सा इशू लोगों को लग रहा था वो इससे रिजॉल्व हो जाता है। फिर इसकी जो साउंड क्वालिटी है यहां से निकलने वाली वो तुम खुद देखो और बताओ कैसी लग रही है।
अब आता है इस laptop का heart, the processor itself, i three twelve gen one two one five U. तो इसको मैंने सिनेबेंच सिंगल कोर में टेस्ट करा एंड स्कोर निकल कर आया one one seven two and multi core में आया three four six zero. Blender के मॉन्स्टर में आया thirty nine samples per minute, junk shop में थर्टीन और क्लासरूम में सिक्सटीन। पीसी मार्क टेन में भी फोर टू नाइन वन तुम्हें यहाँ पे मिल जाएगा। अब परफॉर्मेंस is decent, but क्या तुम इसमें कोडिंग कर सकते हो? The answer is yes and no. मैं कहूंगा अवॉइड करो, थोड़े पैसे और डालो और कोडिंग के लिए एक अच्छा laptop लो। अगर तुम लोग इसको डेली यूज के ले रहे हो, मूवी देखनी है, नेट ब्राउजिंग करनी है, या फिर डेली ms office वाले काम जो तुम करते हो, या फिर हल्का सा मॉडरेट जैसे कि फोटोशॉप, उन सब कामों के लिए इसको ले सकते हो। स्टॉक ट्रेडिंग या फिर इन सब कामों के लिए भी लेना है ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट प्रीमियर प्रो के लिए इसको अवॉइड करना, क्योंकि मैंने प्रीमियर प्रो भी टेस्ट करा एंड तीन मिनट उन्नीस सेकंड में मेरी एक फोर के क्लिप को सेवन ट्वेंटी में उसने कन्वर्ट करा, जो कि मैं बोलूंगा ठीक ठीक है, बट अगर तुम्हारा काम ही प्रीमियर प्रो का है तो एक हैवी laptop लो, ठीक है, पीरियड।
तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया।
उसके बाद एक जेन्युइन क्वेश्चन आता है, भैया क्या इसमें गेम बिल्कुल नहीं चलते? gaming टेस्ट देखो एक बार। तो गाइस पहला गेम है जी टी ए फाइव, जिसको हमने nineteen twenty by ten eighty p की रेजोल्यूशन पे चलाया है। नॉर्मल सेटिंग्स है, कोई बहुत ज्यादा वाव काम नहीं करा है यहाँ पे। अब जैसा कि तुम देख पा रहे हो फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी तक तुम्हारा एवरेज एफ पी एस तुम्हें यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। एंड कंसिडरिंग ये एक I three processor है एंड विदाउट जी पी यू, काफी अच्छी परफॉर्मेंस मैं ये बोलूंगा। बाकी हाँ, G T A five is a game जो आराम से इसमें तुम खेल पाओगे। अब अगर तुम लोग इसमें गेम देख चुके हो तो सॉफ्टवेयर की भी बात कर लेते हैं। मैकेफी का एंटीवायरस मिलता है एक महीने का, ठीक है। ms office मिलता है इसमें ट्वेंटी ट्वेंटी वन एडिशन, जो कि लाइफ टाइम के लिए फ्री है, तो कोई टेंशन नहीं। और विंडोज इलेवन है ही है। उसके बाद the only Lenovo offer, दो साल की वारंटी इसमें तुम्हें बाय डिफॉल्ट मिलती है। तो बाकी कंपनी इसके चार से पांच हजार रुपए ले लेती हैं, तो वो फायदा तुम्हें इसमें ऑलरेडी यहाँ पे मिल रहा है। एंड अब आती है सबसे जरूरी चीज, मुझको क्या लगता है ले के नहीं लेना। वेल फ्रैंकली अगर तुम लोग उन लोगों में से हो भाई जिसको पता है क्या काम है, ठीक है, मैं बता चुका हूं क्या क्या इसमें कर सकते हो, तो इसको देख सकते हो। बाकी इसके अलावा भी बहुत अच्छे ऑप्शंस है, जैसे कि एक dell आ रहा है और एक asus आ रहे हैं इसी प्राइस रेंज में, एंड वो भी I three twelve gen के साथ आ रहे हैं, एंड उन दोनों का भी मैं रिव्यू कर चुका हूं। बाकी अगर तुम्हें लेनोवो का भरोसा चाहिए और तुम्हारा काम इससे हो जाएगा तो गाइज इसको भी ले सकते हो, घबराने वाली कोई बात नहीं है, ऐसा कुछ बहुत बड़ा ब्लंडर तुम नहीं कर रहे हो, और ले लिया है तो बहुत ही बढ़िया यार, क्योंकि it's a decent laptop. बाकी एंड करते हैं इसके साथ आज की वीडियो और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।